नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। और थोड़ी टेंशन हो रही होगी ज़रूर, है ना, थोड़ी घबराहट हो रही होगी, बड़ा परेशानी कभी-कभी हो जाती होगी। ये स्वाभाविक है, होना तय है, क्योंकि 11 फरवरी बहुत दूर नहीं है, संडे का दिन बहुत दूर नहीं है, इसलिए ये होना स्वाभाविक है। सभी को होता है, मुझे भी होता था, लेकिन इससे डरने की और घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि आपने जो पिछले छः महीने साल भर में मेहनत की है ना, वही मेहनत आपकी रंग लाएगी। और देखिएगा 11 फरवरी को होने वाला एग्ज़ाम आपका बहुत अच्छा होगा और यही एग्ज़ाम आपके जीवन का निर्धारण करेगा, डिसाइड करेगा कि आप अधिकारी बनेंगे या नहीं बनेंगे। इसलिए रिलैक्स होकर आराम से एग्ज़ाम को दीजिए। आपने बहुत सारे सपने पाल रखे हैं, आपके माता-पिता के सपने हैं, आपके परिवार के सपने हैं ना, वो सपने निश्चित रूप से पूरे होंगे। घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। इस बार आपको पता है कि 411 पद विज्ञापन में आए थे, ठीक है, थोड़े बहुत पर और बढ़े पद और बढ़ेंगे, ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे, लेकिन फार्म पड़े हैं दस लाख उनहत्तर हज़ार, लगभग ग्यारह लाख के आसपास, मतलब जस्ट डबल। पीसीएस और आरओ का रिकॉर्ड और कभी भी पाँच से छः लाख से अधिक फार्म नहीं पड़े हैं। इस बार जो डबल फार्म पड़े हैं और 11 लाख जो फार्म पड़े हैं, उससे घबराने की एकदम आवश्यकता नहीं है कि एक सीट पर हज़ारों अभ्यर्थी हैं, ठीक है। अरे भाई, आपकी तैयारी अच्छी है, आप ही क्वालिफाई करेंगे, कोई दूसरा नहीं कर पाएगा, ठीक है। और जो 50% फार्म पड़े हैं ना, वो बस ऐसे ही फार्म भर दिया, कोई तैयारी नहीं है, या वैसे मार्केट से कोई गाइड वाइड ले ली, इल्यूशन पढ़ लिया, बस तैयारी हो गई। तो उनसे वो आपके कंपटीटर नहीं हैं। जो वास्तविक कंपटीटर हैं वो समझिए ढाई से तीन लाख बच्चे ही हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए पाँच से छः लाख फार्म पड़ते थे, फिफ्टी परसेंट उपस्थिति होती थी, यही होता था हर एग्जाम में, होता आया है। लेकिन इस बार लोगों ने ज़्यादा फार्म डाल दिए हैं, उससे आपको बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ग्यारह फरवरी को तैयारी करिए। आज आपका बृहस्पतिवार हो गया है, शुक्रवार और शनिवार के दिन बचा है। शनिवार को आप लोगों को निकलना भी होगा, जिसका एग्जाम सेंटर बाहर होगा, ठीक है। तो एक दो दिन का वक्त है, कुछ भी नया नहीं पढ़ना है, जो पुराना पढ़ रखा है वही आपको दोहराना है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम आपको अपने कुछ पुराने अनुभव आपको शेयर करेंगे कि एग्ज़ाम से दो तीन पहले एग्ज़ाम फोबिया होता है, कैसे डर लगता है, कैसे याद नहीं रहता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, और पेपर को हम कैसे हल करें, 140 प्लस हमारा स्कोर कैसे हो हिंदी और जीएस को मिला करके, इन सारे बिंदुओं पर हम चर्चा आपसे करेंगे। आपको कुछ टिप्स देंगे, कुछ परामर्श देंगे, कुछ मशवरा देंगे कि कैसे आप एग्ज़ाम फोबिया से बचते हुए बिना टेंशन के, बिना प्रेशर के, बिना दबाव के बढ़िया से एग्जाम दे के आएँ, ठीक है। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए और पूरा वीडियो देखिए, ये निश्चित रूप से आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है और बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसी मिलेंगी जिनसे आप अभी तक डरते आए हैं। मतलब वीडियो देखने के बाद आपका डर भाग जाएगा, मतलब अरे कुछ नहीं, रिलैक्स, ठीक है। चलिए तो शुरुआत करते हैं कि 140 प्लस हमारा स्कोर कैसे हो, जीएस और हिंदी को मिला करके कितने क्वेश्चन हल करने हैं, निगेटिव मार्किंग का क्या असर होगा, कितने प्रश्न छोड़ने हैं, कैसे कैसे प्रश्नों को हल किया जाता है, ये तरीका आपको हम बताएंगे, ठीक। जैसे कि छोटे छोटे टिप्स हैं लेकिन बहुत काम के होते हैं और आपके एग्जामिनेशन हॉल में बहुत ही काम आएंगे ये, ठीक। तो क्या करना है कि आपको इस समय कुछ भी नया नहीं पढ़ना है, जो पुराना पढ़ रखा बस उसी को दोहराना है। उसमें दोहराना क्या है ये भी आपको हम बताएंगे, ठीक है। टेंशन बिल्कुल भी ना लें, ठीक है। एक समस्या ये सबसे बड़ी होगी कि इतना सब कुछ पढ़ लिया, याद तो कुछ भी नहीं है, कैसे होगा भाई। याद आप में से 90 से 95% ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके साथ ये समस्या है, मेरे साथ भी होती थी। क्या करोगे, हम लोग कोई स्वामी विवेकानंद तो है नहीं कि बस एक बार पढ़ा और याद हो गया, रट गया सब, एग्जाम में जाके सब है, तो कुछ नहीं। अब क्या होगा, अगर आपने ईमानदारी से मेहनत की है, पढ़ाई की है, तैयारी की है अच्छे से, तो आपकी वो मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी। और जैसे ही प्रश्न आपके सामने आएगा तुरंत क्लिक करेगा सही विकल्प पर कि आपने अरे ये तो पढ़ रखा है यार, कोई दिक्कत नहीं। और ध्यान रहे, जिस विकल्प पर हमारी नज़र पहली बार टिक जाती है ना, अक्सर वही विकल्प सही होता है। इसलिए अगर विकल्प में परिवर्तन करें, दूसरा आंसर लगाएं तो बहुत सोच समझ कर, वरना उसी को टिक कर दें, ठीक है ना। जैसे मान लो कोई व्यक्ति ऐसा ना जिसको आपने आज के 10 साल पहले देखा है और वो फिर से मिल गया, तो आपको एकदम से कहेगा यार कहीं देखा है इसको शायद। कोई नया व्यक्ति है उसमें नज़र क्यों जाएगी, क्योंकि कभी देखा ही नहीं है। पुराने व्यक्ति पर दिमाग क्लिक करेगा एकदम से कि हाँ यार कुछ कुछ लग रहा है, ठीक है। तो अगर कुछ कुछ लग रहा है तो समझिए फिर वही है, ठीक। ध्यान रहे। currentaffairs में आपको क्या क्या पढ़ना है ये आपको बता दें। बहुत कुछ नहीं पढ़ना है और ना पढ़ने का समय है, बस ऐसे ही अब तो बस चलते फिरते घूमते टहलते देख लीजिए। जैसे कि यूपी स्पेशल थोड़ा सा आप ध्यान दें, ठीक है। यूपी स्पेशल हो गया और सेंसस, ये बहुत ज़रूरी है, जनगणना, ठीक है, प्रश्न आएंगे, ध्यान रहे। इसके बाद करंट में जैसे कि आपको बजट देख लेना है केंद्र सरकार, ये नया वाला नहीं, तेईस चौबीस नहीं, सॉरी चौबीस पच्चीस नहीं, ये तेईस चौबीस पिछला वाला, ठीक है। हमने नोट्स आपको दे रखे हैं। बजट को रिवाइज कर लीजिए, केंद्र का भी और यूपी का भी। इकोनॉमिक सर्वे देख लीजिए जो महत्वपूर्ण बिंदु हमने दे रखे हैं, ठीक है।
कुछ चर्चित व्यक्ति हैं, जैसे कि किसी की नियुक्ति हुई, निधन हुआ या त्यागपत्र या नियुक्ति ऐसी हुई है तो वो देख लें, ठीक है। इसके बाद पुरस्कार और सम्मान, जो भी राष्ट्रीय पुरस्कार, अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, फिल्म पुरस्कार, ये सब देख लें, ठीक है। कुछ सूचकांक हैं जो महत्वपूर्ण है, करीब 15 से 20 सूचकांक महत्वपूर्ण है, उनको जरूर देख लें, ठीक है। जो प्रथम देश कौन सा है और भारत का स्थान कौन सा है और अंतिम कौन सा है, ये जरूर देख लें, ठीक। कौन संस्था जारी करती है। इसके बाद आप लोग जो है जैसे कि वर्ष हो गए, है ना, दिवस, सप्ताह, ये बहुत ज़रूरी है, पुस्तकें, ठीक। कुछ स्थल के नाम, आंकड़े, जैसे कि खनिज के आंकड़े, मिनरल्स, सब्जियों के, फलों के, खाद्यान्न के, बागवानी, हॉर्टिकल्चर, मत्स्य के, ठीक है, ये ये आंकड़े बहुत ज़रूरी है, ये भी आप देख लें। बस इतना ही देख पाएंगे, इससे ज़्यादा कुछ देखना आवश्यकता नहीं है, ठीक है। हिंदी में क्या करें, हिंदी में जो प्रीवियस ईयर्स के पेपर है ना, प्री और मेंस के, ठीक है, आर ओ प्री और मेंस के प्रीवियस ईयर के पेपर को एक बार फिर से देख लीजिए, ठीक है, जहाँ से भी आपको मिल जाए, बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इतना आपको करना है, इसके अलावा आप दो दिन में कुछ नहीं कर पाएंगे और करने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि पिछले छः महीने साल भर में अगर आपने तैयारी नहीं कर पाई तो दो दिन में आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। इसलिए शरीर पर या दिमाग पर बोझ ना लें, ठीक है। किताबों से धीरे धीरे दूरियां बनाएं, ठीक है, इंजॉय करें, अच्छे अच्छे गाने वाने सुनें, मन करे तो एक आध फिल्म विल्म भी देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब अपने आप को ना एकदम से रिलैक्स और मतलब फ्रेश रखने की आवश्यकता है। बीमार बिल्कुल ना पड़ना, सर्दी ठंडी जुकाम ना हो जाए आपको, ठीक है। सफ़र में जाएं, मतलब जब एग्जाम सेंटर पर जाएं तो रास्ते में ट्रेन बस जो भी हो, बड़े बहुत ही कपड़े वपड़े पहन के एकदम से, चूँकि सारी मेहनत आपकी बेकार हो जाएगी, ठीक है। इसलिए अपना ख्याल रखने का आवश्यकता है 11 फरवरी तक। इसके बाद भले ही बीमार पड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं दो चार दिन के लिए, ठीक। बाकी फिर मेंस की तैयारी की जाएगी, ठीक है। हाँ, मेंस का बैच हम स्टार्ट करेंगे 11 फरवरी रात, यानी कि 12 फरवरी से आपका मेंस का बैच स्टार्ट होगा। मेंस का बैच प्रॉपर तरीके से आपको हम पूरा नोट सब कुछ देंगे, सारी प्रैक्टिस करवाएंगे, वीडियो लेक्चर उपलब्ध होंगे, जैसे पत्र लेखन के हैं, निबंध लेखन के हैं, गद्यांश के हैं, ये सारे वीडियो लेक्चर भी आपके होंगे। तो PDF notes plus video class plus answer writing और कॉपी भी चेक की जाएगी, जैसे निबंध की है, पत्र लेखन की, हिंदी की है, निबंध लिख के भेजेंगे, गद्यांश लिख कर बना करके भेजेंगे, है ना। और साथ में जो प्रीवियस इसके पेपर हैं वो हल कराए जाएंगे, मॉडल पेपर आपको दिए जाएंगे, वो आप हल करेंगे पूरे दो घंटे तीन घंटे जो भी समय मिलता है। पेपर जो दो घंटे का होता है हिंदी का, ढाई घंटे का, वो पूरा आप जो है उस पूरे पेपर को हल करके और अपने मतलब घड़ी देख करके आप खुद ही सेल्फ उसका करेंगे और हमें फिर कॉपी आप भेजेंगे, उसको चेक करेंगे, हम स्वयं चेक करेंगे, ठीक है। तो मेंस का पूरा प्रोग्राम हमने सेट कर रखा है, ठीक है। तो मेंस की पूरी तैयारी कराई जाएगी। ध्यान रहे, मेंस जो है आप चाहे मुझसे पढ़ें या कहीं से भी पढ़ें, ऐसे व्यक्ति से पढ़ें जो वास्तव में क्वालिफाइड हो, ठीक है, और जिसके पास नॉलेज हो और जो सही चीज़ों की जानकारी देता हो, ठीक है।
चूँकि आप स्वतंत्र हैं, ठीक है, लेकिन है ना कि जैसे मान लो पत्र लेखन है, पत्र लेखन बड़ी टेक्निकलिटी होती है। आठ नंबर का एक पत्र होता है, आप समझिए थोड़ी बार, थोड़ा सा मतलब ब्रीफ बताएंगे। आठ नंबर का पत्र होता है जिसमें से पाँच छः नंबर आपको सामान्य मिल जाते हैं, लेकिन सात और आठ नंबर हम कैसे प्राप्त करें? छोटी छोटी चीज़ें, comma, colon dash, space, underline, bold, दिनांक, भवदीय आज्ञा से क्या है, कार्यालय ज्ञाप, कार्यालय आदेश में क्या अंतर, ये बहुत सारी चीज़ें हैं। प्रारूप, लिखित प्रारूप, एग्जाम्पल्स बढ़िया से दें, क्योंकि वहाँ समय वहाँ एग्जाम्पल याद नहीं आते हैं, ठीक है। तो मेंस का मैंने पूरा फ्रेमवर्क बना रखा है, ठीक है। बारह फरवरी से आपका मेंस का बजट स्टार्ट होगा, ठीक। तभी आप अभी अभी आप एग्जाम प्री पर फोकस कीजिए, अभी मेंस भूल जाइए, आपका हंड्रेड परसेंट फोकस अभी प्री पर होना चाहिए। और हाँ, एक सौ चालीस आप कैसे लाएंगे ये भी सुन लीजिए। देखिए, जीएस में या तो आप नाइन्टी सही करें, ठीक, और हिंदी में आप पचास सही करें तो एक सौ चालीस आ सकते हैं, ठीक है। एक सौ चालीस हम इसलिए कर रहे हैं, ठीक है, चूँकि एक सौ चालीस के आसपास अगर आप आ जाते हैं, एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस, तो आप सेफ हो जाएंगे, कोई टेंशन नहीं रहेगी, ठीक है। और बाकी मेरिट कितनी जाएगी तो ये मत पूछिएगा, अभी पेपर वेपर हो जाए, कितने स्टूडेंट अपीयर हुए, पेपर का स्टैंडर्ड कैसा था, ठीक है, चूँकि दो हज़ार इक्कीस वाला पेपर आप लोगों ने देखा ही होगा, ठीक है। अब कितना स्टैंडर्ड अप हुआ है कि डाउन हुआ है, क्या हुआ है, उस पर डिपेंड करती है मेरिट, ठीक है। और जो अभी से मेरिट की घोषणा कर दे तो थोड़ी सी मूर्खता होगी, क्योंकि ना तो आपने ये देखा कि दस लाख उनहत्तर हज़ार में कितने बच्चे एग्ज़ाम दिए हैं, पेपर का स्टैंडर्ड कैसा आया है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, वही निर्धारित करती हैं कि मेरिट आपकी कैसी जाएगी, ठीक है। तो मेरिट पर तभी बात करेंगे, लेकिन एक सौ चालीस से पैंतालीस का स्कोर आपका होना चाहिए, या फिर आप जीएस में पचासी और हिंदी में आप पचपन कर लें, सही, ठीक है। और मैं ये कहूँगा कि कम से कम जीएस में एक सौ बीस प्लस क्वेश्चन आप करके आएँ, अटेम्प्ट करें। निगेटिव मार्किंग वन थर्ड की, यानी कि तीन क्वेश्चन पर एक आपका सही काट लिया जाएगा, ठीक है। ये निगेटिव मार्किंग है जीएस में भी और हिंदी में भी, दोनों में निगेटिव मार्किंग है, ऑब्जेक्टिव पेपर है, ठीक है। यानी कि तीन प्रश्न आपके गलत हुए तो एक सही वाला आपका काट लिया जाएगा, यानी कि वन थर्ड, एक तिहाई आपकी निगेटिव मार्किंग है, ठीक। तो ये ध्यान रखना है। लेकिन हम मतलब मेरा जो अनुभव कहता है, और एक सौ बीस से आपको प्रश्न जीएस में कम हल नहीं करने चाहिए, आप ये जान लीजिए। और एक सौ बीस अगर आपने हल कम किए तो फिर सिलेक्शन से आपकी दूरियां बढ़ती जाएंगी, क्वालिफाई नहीं हो पाएंगे, ठीक है। और हिंदी में आप लग रहा साठ के साठों करें, एक आध भले ही छोड़ दीजिए तो एकदम ही डाउट हो, ठीक है, वरना अट्ठावन उनसठ आराम से करके आइएगा हिंदी में, ठीक है। जीएस पर ध्यान रखना है। अब जो लोग कहते हैं नहीं नहीं मेरा तो एकदम नब्बे हम करेंगे और एकदम बिल्कुल सही करेंगे, भाई साहब आपको लगता है वहाँ पर हमने सही किया है, यहाँ पर अगर हम नब्बे करके आए ना तो आपके उसमें साठ या पैंसठ सही होंगे, बीस पच्चीस फिर भी गलत गलत तो होना ही होना है भाई। हम तो कहते हैं आप सौ करके आइए, ठीक है। सौ में अगर आपके मान लो बीस भी गलत हो गए, सॉरी एक सौ बीस करके आइए, ठीक है, एक सौ बीस आपको मान लो बीस भी गलत हो गए, ठीक है, तो कितना आपका सात नंबर कम हो जाएगा, तब भी आपका तिरानवे सही है ना, है कि नहीं सही बताइए। अरे हम करें मान लो आपका तीस गलत हो जाएगा, एक सौ बीस मान लो आपने क्या किया, आपको मतलब तीस गलत हो गए, ठीक है, तो कितना हुआ, तभी मतलब आप ठीक ठाक रहेंगे, लेकिन तीस गलत होगा नहीं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, ध्यान रहे एक सौ बीस से कम नहीं करना है, अधिक से अधिक, एक से इससे ज़्यादा करके आइएगा, ठीक है। आप यकीन नहीं करेंगे, मैंने <laughs> 2017 में जिसमें हम क्वालिफाई हुए हैं प्रारंभिक परीक्षा में, हम 136 क्वेश्चन करके आए थे, सिर्फ चार क्वेश्चन ही छोड़े थे जो मतलब जो बिल्कुल ही ऐसा समझे कि मतलब आउट ऑफ सिलेबस, तो मतलब समझे नहीं आ रहा था वो क्या, तो छोड़ दिए उसको, ठीक है। एक सौ छत्तीस क्वेश्चन, ठीक है। अब चूँकि ना कि इतना अनुभव हो गया था और तीन चार परीक्षाएँ आरोग्य दे चुके थे, पीसीएस का ही दे चुके थे, मेंस दे चुके थे, तो हमने कहा चलो मारो, ठीक है। रिस्क भी लेना पड़ता है ना कभी कभी, तो रिस्क लिया और एक सौ छत्तीस मारे, बढ़िया स्कोर आया था, ठीक है। याद तो नहीं है, नहीं तो आप लोग पूछेंगे, याद तो नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी जो है अच्छा स्कोर था। और हिंदी में हमने उनसठ किए थे, एक क्वेश्चन कोई ऐसा था पता नहीं क्या दनामोल करके इसको पूछा गया था, वो छोड़ दिया, तो वो एक्चुअली वो डाउट में था बड़ा, ठीक है। पर बाद में शायद आयोग ने भी उसके या हटा दिया था या कि शायद दो उत्तर माने थे, ऐसा कुछ था। तो उनसठ क्वेश्चन करके आए थे, पचपन छप्पन आराम से उसमें सही हो गए थे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, ध्यान रहे आप लोगों को, और मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हैं हमेशा। आप लोग एग्ज़ाम दीजिए और आपकी मेहनत ज़रूर रंग लाएगी, मुझे पूरा विश्वास है, भरोसा है, ठीक है। इसके बाद एक वीडियो आपको हम और देंगे, उसमें हम ये बताएंगे कि एग्जामिनेशन हॉल में आपको एग्ज़ाम कैसे देना है, ओ एम आर शीट को कैसे भरना है, किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना है, ठीक है, पेपर को कैसे हल करना है, कितने स्टेप में हल करना है, कौन से क्वेश्चन पहले करें, कौन से क्वेश्चन बाद में करें, ये वाला वीडियो आपको हम कल उपलब्ध करा देंगे, ठीक है। तो आप लोग आराम से उसको देख लीजिएगा, ठीक है। रास्ते में सफ़र में जा रहे हो तब भी आराम से मोबाइल में देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक, आपका एग्ज़ाम अच्छा हो, ईश्वर आपका साथ दे, आप इस बार अधिकारी बने, मेरी ऐसी शुभकामनाएं हैं आपके आपके परिवार के लिए। और उम्मीद करता हूं कि आप लोग मेंस ज़रूर लिखेंगे और हमारे साथ आप मेंस की तैयारी अवश्य करेंगे। और मैं पूरे जी जान से प्री में तो थोड़ा आपके साथ नहीं लग पाया कुछ पारिवारिक व्यस्तताओं के चलते, लेकिन मेंस में आपका हंड्रेड परसेंट साथ देंगे और बहुत अच्छी आपकी तैयारी करवाएंगे। नमस्कार, धन्यवाद।